चंद्रधर शर्मा गुलेरी अठारह में हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा के गुलेर में जन्मे गुलेरी जी हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी के भी विद्वान रहे और जयपुर की वैधशाला के जीर्णोद्धार में भी इनका विशेष योगदान रहा। इनके पूर्वज जयपुर आकर बस गए थे। 1900 ईस्वी में जयपुर में नागरी मंच की स्थापना करवाई। 1902 में समालोचक पत्र का संपादन किया। इसके साथ साथ गुलेरी जी काशी नागरी प्रचारिणी सभा से भी जुड़े रहे। राजे रजवाड़ों के पुत्रों को भी पढ़ाया। काशी हिंदू विश्वविद्यालय से भी जुड़े रहे और 1922 में उनकी मृत्यु हो गई। वे अपनी कहानी उसने कहा था के लिए अधिक जाने जाते हैं। कर्मकांड, छुआछूत और धार्मिक आडंबर के विरुद्ध रहने वाले गुलेरी जी ने कहानियाँ, निबंध और अन्य प्रकार की रचनाएं प्रस्तुत की हैं। डॉक्टर प्रत्युष गुलेरी ने उन्हें कथा साहित्य का मसीहा कहा है। एशिया की विजयदशमी, अहिताग्नि, वेनॉक बर्न, स्वागत, ईश्वर से प्रार्थना, झुकी कमान और भारत की जय जैसी काव्य रचनाएं प्रस्तुत करने वाले गुलेरी ने उसने कहा था, सुखमय जीवन तथा बुद्धू का कांटा जैसी कहानियां भी लिखी हैं। शेषुनाग की मूर्तियां, देवकुल, पुरानी हिंदी, संगीत, कछुआ धर्म, आंख, मारे सी मोही कुठाव आदि उनकी निबंध रचनाएं हैं। उसने कहा था, जो उनकी प्रसिद्ध कहानी है, 1915 में सरस्वती पत्रिका में छपी थी। पीलिया जैसी बीमारी से मात्र उनचालीस वर्ष की आयु में दुनिया को अलविदा कहने वाले गुलेरी जी के साहित्य की विशेषताएं इस प्रकार हैं। धार्मिक आडंबरों व छुआछूत का विरोध, यथार्थवादी साहित्य, संस्कृति व समाज की गहरी समझ, शिक्षा पर बल, मानवीयता का प्रबल समर्थन, राष्ट्रीयता का तत्व, मानवीय मनोभावों का सुंदर चित्रण, स्पष्ट व प्रभावी भाषा शैली, ऐतिहासिक गौरव के यथार्थ पक्ष का चित्रण, प्रेम व प्रकृति का संयोजन, सहृदयता व उदात्त तत्व। धन्यवाद।